ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi तिथि को श्रावण पुत्रदा Ekadashi कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार श्रावण मास की पुत्रदा Ekadashi का व्रत धारण करके विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करने से वाजपेय यज्ञ करने के समान पुण्य फल की प्राप्ति होती है। और जैसा कि श्रावण मास की Ekadashi का नाम है पुत्रदा Ekadashi, तो जिन दंपतियों को संतान की प्राप्ति होने में बहुत अधिक बाधाएं हो रही हैं, उन्हें आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के निमित्त व्रत धारण करके और विधि विधान से पूजा करनी चाहिए, तो निश्चय ही उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। और कई दंपत्ति ऐसे भी होते हैं जिन्हें पुत्र प्राप्ति की कामना होती है, तो अगर वो आज के दिन भगवान श्री विष्णु की विधि विधान से पूजा करते हैं और पुत्रदा Ekadashi का पति पत्नी दोनों मिलकर व्रत धारण करते हैं, तो शास्त्रों के अनुसार इस व्रत के पुण्य प्रभाव से उन्हें पुत्र संतति की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार इस व्रत को धारण करके अगर विधि विधान से मनुष्य पूजा आराधना करते हैं तो सभी प्रकार के पापों का नाश हो जाता है और मरणोपरांत उस मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि श्रावण मास की पुत्रदा Ekadashi कब है, Ekadashi की तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और व्रत हमें कब धारण करना है, पारण का यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या होगा और आज के दिन हमें किस प्रकार से भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन मंत्रों का जप करना चाहिए और कौन सा विशेष उपाय करना चाहिए जिससे अगर हम व्रत करते हैं तो हमें व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त हो और जिस भी मनोकामना से आप ये व्रत धारण कर रहे हैं वो आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो, इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए। तो श्रावण मास की पुत्रदा Ekadashi से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। दोस्तों, शिव महापुराण की कथा इस चैनल पर आठ अध्याय तक अपलोड है और आपने उस वीडियो को देखा भी है। किसी कारणवश मैं इस चैनल पर वो वीडियो आगे अपलोड नहीं कर पाई थी, तो ऐसे में आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि उसके अगले अध्याय की वीडियो अपलोड कीजिए। तो मैं आपको जानकारी देना चाहती हूँ कि मेरे दूसरे चैनल पर शिव पुराण की पूरी वीडियो अपलोड हो रही है, हर अध्याय की वीडियो अपलोड हो रही है और प्रतिदिन सुबह सात बजे वीडियो का प्रीमियर होता है। तो ऐसे में जो भी भक्त शिव पुराण की कथा आगे सुनना चाहते हैं तो उस चैनल का और शिव पुराण की कथा का लिंक मैं आपको कम्युनिटी बॉक्स में दे रही हूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके और उसी चैनल पर सारी कथाएं सुन सकते हैं। हर रोज़ सुबह उस चैनल पर वीडियो अपलोड हो जाती है, आप उस कथा का आनंद लीजिए। और अब बात करते हैं श्रावण मास की पुत्रदा Ekadashi के बारे में कि Ekadashi की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और व्रत आपको कब धारण करना है।
देखिए, Ekadashi की तिथि प्रारंभ हो रही है 7 अगस्त 2022 को रात्रि ग्यारह बजकर पचास मिनट पर और Ekadashi तिथि समाप्त होगी 8 अगस्त को रात्रि 9 बजे। तो व्रत हमें कब धारण करना है? व्रत हमें धारण करना है 8 अगस्त 2022 को और बहुत ही शुभ योग इस दिन हमें प्राप्त हो रहा है। सावन का चौथा सोमवार होगा, अंतिम सोमवार होगा और उस दिन पुत्रदा एकादशी का व्रत होगा, जो कि बहुत महत्वपूर्ण व्रत होगा आपके लिए। अगर आप किसी भी कामना के निमित्त ये व्रत धारण करते हैं या बिना व्रत किए भी पूजा आराधना करते हैं तो आपको पूजा का, प्रार्थना का दुगना फल प्राप्त होगा, क्योंकि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के साथ हम भगवान भोलेनाथ की भी पूजा आराधना करेंगे। और जो भक्त दोनों ही व्रत धारण करते हैं तो दोनों ही व्रत का संकल्प लेकर आप सावन के सोमवार का भी व्रत कर सकते हैं और Ekadashi का व्रत भी कर सकते हैं। और जो भक्त Ekadashi का व्रत नहीं करते हैं वो भी अगर आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करते हैं, उनके मंत्रों का जप करते हैं और आज चावल का त्याग कर दीजिए, सात्विक भोजन रखिए, तो निश्चित ही भगवान शिव और भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से आपकी समस्त कामनाएं पूर्ण होंगी। तो 8 अगस्त 2022 को श्रावण मास की पुत्रदा एकादशी का व्रत धारण किया जाएगा। और अब बात करते हैं पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में कि व्रत कब खोलना चाहिए। देखिए, 9 अगस्त को व्रत खोलेंगे मंगलवार के दिन सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट तक का जो समय है, ये पारण करने के लिए, व्रत खोलने के लिए बहुत शुभ मुहूर्त है। हमेशा Ekadashi के व्रत में पारण के शुभ मुहूर्त का ध्यान अवश्य रखना चाहिए, क्योंकि अगर शुभ मुहूर्त में हम व्रत नहीं खोलते हैं तो व्रत का हमें संपूर्ण फल नहीं मिलता है। इसलिए जब भी आप Ekadashi का व्रत करें तो पारण के शुभ मुहूर्त का ध्यान अवश्य रखिए। और अब बात करते हैं कि अगर आप Ekadashi का व्रत करना चाहते हैं, श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत करना चाहते हैं, तो व्रत के नियम क्या होते हैं। देखिए, अगर आप Ekadashi का व्रत करते हैं तो दशमी तिथि के दिन से ही आपको नियम का पालन करना होता है। जैसे कि दशमी तिथि के दिन आप सात्विक भोजन लेंगे, किसी भी प्रकार से तामसिक चीज का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे आपको लहसुन प्याज नहीं खाना है। अगर आप मांस मदिरा का सेवन करते हैं नॉर्मल दिनों में तो आज के दिन आप मांस मदिरा का सेवन नहीं करेंगे, लहसुन प्याज का भी सेवन नहीं करेंगे, बिल्कुल शुद्ध सात्विक भोजन आप ग्रहण करेंगे। चावल का त्याग कर दीजिए दशमी तिथि के दिन, क्योंकि आपको Ekadashi का व्रत करना है। और शाम को सूर्यास्त के बाद दशमी तिथि के दिन अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए, नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। तो अगर आप भोजन करना चाहते हैं तो सूर्यास्त होने से पहले दशमी तिथि के दिन भोजन कर लीजिए। रात्रि में अगर आप कुछ खाना चाहते हैं तो ऐसे में आप फलों का सेवन कर सकते हैं, दूध ले सकते हैं, जूस ले सकते हैं, लेकिन अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। Ekadashi का व्रत करना है तो Ekadashi के दिन प्रातःकाल जल्दी उठ जाइए और स्नान इत्यादि करने के बाद सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। उसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए। और श्रावण मास की पुत्रदा एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा पीले पुष्पों से करनी चाहिए, पीले फल उन्हें अर्पित करने चाहिए, पीले वस्त्र उन्हें अर्पित करने चाहिए। आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु को जो भोग आप अर्पित करते हैं, वैसे तो हमेशा ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि भगवान श्री हरि विष्णु के भोग में तुलसी पत्ता अवश्य होना चाहिए, लेकिन आज विशेष रूप से भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी पत्र अर्पित करना चाहिए, इससे भगवान श्री विष्णु की कृपा से सभी प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है। किसी भी प्रकार का कायिक, वाचिक, मानसिक पाप कर्म हो, Ekadashi व्रत के दिन अगर आप भगवान श्री विष्णु को तुलसी का पत्ता अर्पित करते हैं या तुलसी के पत्ते की माला अर्पित करते हैं तो सभी प्रकार के पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं। और जिस भी मनोकामना से आप Ekadashi का व्रत कर रहे हैं वो आपकी मनोकामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण होती है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप व्रत करेंगे तभी ये उपाय कर सकते हैं। आप बिना व्रत किए भी भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करने के बाद अगर तुलसी का पत्ता उन्हें अर्पित करते हैं या तुलसी पत्ते की माला अर्पित करते हैं और उसके बाद अपने मन की कामना कहते हैं तो निश्चित ही आपकी कामना पूर्ण होती है। और जो भक्त Ekadashi का व्रत करना चाहते हैं उन्हें प्रातःकाल पूजा के समय में अपने दाहिने हाथ में जल और पुष्प लेकर, और चाहे तो थोड़ा सा सफ़ेद तिल भी ले सकते हैं, कुछ पैसे अपने हाथ में रख लीजिए और व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आपका श्रावण मास की पुत्रदा एकादशी का व्रत है। और इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए, अपनी मनोकामना जो है वो भगवान श्री हरि विष्णु से कहिए, तो निश्चित ही आपका व्रत भी स्वीकार्य होता है और आपकी मनोकामना भी पूर्ण होती है। लेकिन व्रत का संकल्प जरूर लेना चाहिए, क्योंकि बिना व्रत का संकल्प लिए आपका व्रत पूर्ण नहीं माना जाता है। और व्रत में आप दिन के समय फलों का सेवन कर सकते हैं, जल का सेवन कर सकते हैं, दूध या जूस इत्यादि ले सकते हैं। शाम को भी अन्न का सेवन नहीं किया जाता है इस व्रत में, तो शाम के समय भी आप पूजा करने के बाद फलाहार ही करेंगे। अगले दिन ही आप व्रत खोलते हैं तो द्वादशी में Ekadashi व्रत का पारण किया जाता है। तो अगले दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान इत्यादि करने के बाद भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए, उसके बाद शुभ मुहूर्त में पारण करना चाहिए। लेकिन शास्त्रों के अनुसार Ekadashi व्रत का पारण करने से पहले, मतलब अपने भोजन करने से पहले किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराना चाहिए, उसके बाद ही आपको स्वयं भोजन करना चाहिए। और अगर ऐसा संभव नहीं है कि कोई ब्राह्मण आप घर बुलाकर भोजन करा पाएँ, तो ऐसे में ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री आप निकाल सकते हैं, जैसे कि कच्ची भोजन की सामग्रियां निकाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो पैसे भी निकाल कर रख सकते हैं। लेकिन अपने भोजन करने से पहले अपने दान की सामग्री निकाल दीजिए या फिर पैसे निकाल कर रख दीजिए, उसके बाद ही शुभ मुहूर्त में आपको पारण करना चाहिए। तो Ekadashi व्रत का पालन करने वाले व्रती को दशमी से लेकर द्वादशी तक इन सभी नियमों का पालन भी जरूर करना चाहिए, तभी इस व्रत का हमें संपूर्ण फल प्राप्त होता है। तो आशा करती हूँ आज की ये वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ या अपने दोस्त मित्रों के साथ, जिनको भी Ekadashi व्रत की आवश्यकता है, जो लोग भी Ekadashi व्रत करना चाहते हैं उन्हें इस वीडियो को शेयर करके आप उनकी मदद कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।